यह कहानी है जगी पकोडे वाले की जगी की पतनी सीमा और जगी दोनों मिलकर पकोडे बेचा करते हैं जगी के पकोडे लोगों के बीच काफी प्रसिद्ध है जो एक बार उसकी दुकान में आता है, वो बार-बार आना चाहता है राजू और उसके दोस्त दिनकर को आज पकोड़े खाने का मन हुआ, तो वे नुकर के पकोड़ों की सबसे फेमस दुकान, यानि जग्गी पकोड़े वाले की दुकान की ओर बढ़ चले राजू और दिनकर बाते करते हुए जग्गी की दुकान के बिलकुल नस्दीक पहुँचके थे, तब ही उन्हें दूर से जग्गी की दुकान पर भारी भीर दिखाई दी अरे दिनकर भाई, कहीं आज भी हम लोग लेट तो नहीं हो गए, देख रहे हो जग्गी की दुकान के बाहर लोगों की भीर दिनकर दुकान की ओर देखता है, लेकिन एक बात उसे अजीब सी लगती है, उसने देखा कि दुकान के बाहर जितने लोग थे, लगभख सभी के हाथ में डंडे थे, कुछ ने पत्थर भी उठा रखे थे अरे राजु भाई, भीर तो दिख रही है, लेकिन भीर में लोगों ने डंडे और पत्थर क्यों उठा रखे हैं, कहीं कोई गड़मर है क्या उन्हें कुछ समझ आता, उससे पहले लोगों के जोर-जोर से चिलाने की आवाज आने लगी, और सभी गुस्से में कह रहे थे उसके बाद दिनकर और राजु ने देखा, कि वहाँ खड़ी भीर जग्गी को दुकान से खीच कर बाहर निकाल रही है ये कहकर भीर में खड़े एक आदमे ने डंडे का जोर का प्रहार जग्गी पर किया, जग्गी दर्थ से कराहने लगा उसके बाद तो कई लोग डंडे से उसे बारने लगे, उसके सिर से खुन निकलने लगा वो लोगों के आगे हाथ जोड़ कर माफी मागने लगा ये कहकर भीर में से ही एक आदमी ने अपने हाथ में लिया पत्थर उठाया और उसकी ओर तान दिया ये देखकर जग्गी दुकान से निकल कर तेजी से भागने लगा जग्गी आगे आगे भाग रहा था और गुसाई भीर उसके पीछे राजू और दिनकर को अभी भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ऐसा क्या हो गया कि लोग जग्गी के पीछे पड़े हैं लोग उसे बेशर्म पकोड़े वाला क्यों कह रहे हैं लोगों के इस तरह जग्गी पर भड़कने का कारण समझने के लिए कुछ समय पीछे जाना पड़ेगा अगर इसी तरह कमाई होती रही तो थेरे लिए चांदी की पायल बनवा दूँगा अजी मुझे पायल वायल नहीं चाहिए अगर किसी को पता लग गया ना तो फिर बवाल हो जाएगा कोई आपको छोड़ेगा नहीं अरे तू चुपचाप रहे फालतू की बड़बर मत कर मुझे जैसे बेचना है पकोड़े मैं वैसे ही बेचूँगा जग्गी बहुत ही बेशर्म इंसान था वो पकोड़े तो बेशता था लेकिन बहुत ही गंदे तरीके से वो पकोड़े के गोलों को पहले अपने गंदे बगल के तले दबाता और फिर पकोड़ियां तलता उसे ये सब करने में बहुत मज़ा आता था ये क्या कर उसने पकोडों को कड़ाई में डाला कड़ाई से निकलने के बाद उसने पकोडों की ओर गौर से देखा और मन ही मन मुस्कुराते हुए बोला सीमा अपने पती को हर दिन ये गंदी हरकत करते देखती और उसे टोकती लेकिन वो अपनी बेशर्मी से बाज नहीं आता था अरी ये तो क्या हर दिन चिकचिक करती रहती है है क्या करती रहती है मैं कोई गलत नहीं कर रहा ये तो किताबों में लिखा है कि पसीने की कमाई का मोल ही अलग है और मैं तो पसीने की ही तो कमाई कर रहा हूँ मेरे बगल के यानि मेरे बगल के पसीने की कमाई अरे वही तो पकोडों में स्वाद भर देते हैं और लोग बार-बार हमारी दुकान में आते हैं ले तु भी खा मेरी पसीने की कमाई के पकोडे मुझे नहीं खाने आपके पकोडे लेकिन मैं अब भी कह रहे हूँ आप ये बेशर्मी छोड़ दीजे नहीं तो ये एक दिन आप पर ही भारी पड़ेगी लेकिन जगी पर अपनी बीवी की बातों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता वो अपनी बेशर्मी जारी रखता और अपनी ग्राहकों को जो उस पर इतना विश्वास करते थे उन्हें पसीने से सने गंदे पकोडे देता समय इसी तरह बीत रहा था और जगी की बेशर्मी भी जारी थी इस बीच सीमा गर्भवती हो गई सीमा बहुत खुश थी जगी भी एक ख़बर सुनकर बहुत खुश था वा सीमा वा देख रही हो पगवान के कृपा कैसे भर भर कर बरस रही है हम पर हाँ देख रही हूँ तभी तो आपको कहती हूँ अब तो वो काम छोड़ दीजे अब हमारा बच्चा आने वाला है अरे तो फिर से शुरू हो गई तुझे क्या दिक्कत है क्या दिक्कत है मेरी तरक्के से कभी-कभी तो लगता है तुझ मेरी सबसे बड़ी दुश्मन है एक बर फिर से जग्गी ने अपनी पत्नी सीमा को चुप करा दिया और अपनी बेशर्मी में लगा रहा लेकिन वो कहते हैं न कि गलत काम कितनी भी चतुराई से आप करें एक ना एक दिन आपका भेद खुल जाता है और फिर उसके बाद आपको उन सारे पुराने गुनाहों का भे हिसाब देना होता है जो आपने किया होता है एक दिन की बात है जग्गी पकोडे बनाने के लिए पकोडों के गोलों को अपने बगल के नीचे दबा रहा था और धीरे-धीरे कढ़ाई में डाल रहा था तभी दूर खड़े एक आदमी की नजर उसकी इस हरकत पर गई उसने चुपके से जग्गी का वीडियो बना लिया और फिर उसकी दुकान पर गया वै जग्गी तु तो बड़ा बेशर मैं सीमा ने जग्गी की बात का कोई जवाब नहीं दिया बस अपना सिर नीचे जुका लिया वो ग्राहक समझ गया कि जग्गी इस तरह उसकी बातों को नहीं मानेगा उसने जो वीडियो बनाया था वो वीडियो उसने लोगों को भेशना शुरू कर दिया जिसने भी उस वीडियो को देखा उसे उपकाई आने लगी वो वीडियो एक से दस, दस से सो और सो से फिर लाखों लोगों तक पहुँच कर वाइरल हो गया उस वीडियो को देखकर सभी को बहुत गुस्स आया और गुस्से में वे सभी जग्गी के दुकान पर डंडे और इच पत्थर लेकर पहुँच गए आज छोड़ना नहीं इसको इसकी सारी बेशर्मी आज हम निकाल देंगे मार देंगे इसे हाँ आखिरकार लोगों ने उसे पकर लिया एक पर फिर से सभी उसके पिटाई करने लगे कभी उसकी पत्नी सीमा भागती हुई वहाँ आई और लोगों के आगे हाथ जोड़ते हुए उसने कहा मैं जानती हूँ कि इनकी गलती माफ करने के लायक नहीं है इन्होंने आप लोगों के विश्वास का खून किया है आप लोगों की सेहत के साथ खिलवाड किया है लेकिन आप लोग इन्हें मार देंगे तो मेरा बच्चा जो अभी मेरी कोक में है उसके सिर से पिता का साया उच जाएगा भगवान के लिए मेरे कोक के बच्चे पर रहम कीजे और इन्हें छोड़ दीजे एक गर्भवती औरत की गिरगिराहट को सुनकर लोगों का दिल पसीच गया और उन्होंने इस वादे के साथ जगी की जान बक्षी की सीमा ने उनसे वादा किया जगी को वो जगा चोड़नी पड़ी जगी को बार-बार उसकी गलतियों के लिए आगाह किया जा रहा था लेकिन वो अपनी आदत से बाज नहीं आ रहा था और एक दिन उसी आदत के कारण ना सिर्फ उसकी जान पर बनाई बल्कि उसे अपनी वो जगा भी छोड़नी पड़ी जहां उसकी दुकान बहुत चलती थी आज जगी जहां भी अपनी दुकान लगाने की कोशिश करता है उसके पुराने कर्म उसकी राह में आ जाते हैं अब उसे अपनी करणी पर बहुत दुक होता है लेकिन वो कहते हैं ना कि अब पश्ताए होद क्या जब चिडिया चुक गई खेत झाल